हेलो स्टूडेंट्स, अभी देखते हैं next problem related to Question Bank of University of Mumbai, M.Com semester 4, subject Corporate Financial Accounting। हम प्रॉब्लम नंबर 7 देखने वाले हैं अभी। सब्जेक्ट, अ, मतलब टॉपिक है कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ओके, अभी Part 13 चालू है। हमने ऑलरेडी 12 पार्ट डिस्कस कर दिया है। 12 प्रॉब्लम मतलब हमने सॉल्व, सॉल्व कर दिया है। उसका सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, तो चेक कीजिए, सभी प्रॉब्लम देख लीजिए। ओके, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को। ओके, थैंक यू। अभी देखते हैं नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। अ, प्रॉब्लम नंबर कौन सा है? सेवेंथ नंबर प्रॉब्लम है, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ओके, ये प्रॉब्लम नंबर 7 है। देखिए क्या दिया हुआ है। Sona limited acquire 7500 shares, shares in Mona limited. Okay, Sona limited क्या रहेगी? होल्डिंग कंपनी, क्योंकि उसने मोना लिमिटेड में इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट कर दिया है। ओके, 7500 शेयर्स परचेस कर दिया है। ओके, और उसका कॉस्ट दिया है 77,500। ओके, तो ये देखिए इन्वेस्टमेंट यहाँ पर दिया हुआ है, वहाँ पर भी 77,500 कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है। ओके, ओके, तो देखिए आगे नेक्स्ट देखिए आगे बैलेंस शीट दिया हुआ है दोनों कंपनी का 31 मार्च 2022 का। ओके, ये equity shares of rupees, uh, 10 each है एंड ये इन्वेस्टमेंट भी दिया हुआ है यहाँ पर इन मून लि-, मोना लिमिटेड। ओके, बहुत सारी मिस्टेक्स है एक्चुअली। ओके, मोना लिमिटेड। ओके, देखिए आगे क्या है। Uh, the following additional information is provided to you. Okay, profit earned by Mona Limited for the year ended 31st March 2022 amounted to rupees 10,000। मतलब करंट ईयर का प्रॉफिट 10,000 है। और देखिए यहाँ पर टोटल प्रॉफिट कितना दिया हुआ है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को 12,500 है। तो 12,500 में से 10,000 ओपनिंग बैलेंस था, तो करंट सॉरी 10,000 करंट ईयर का प्रॉफिट है, मतलब ओपनिंग बैलेंस कितना बचेगा, 2,500 ओपनिंग बैलेंस था। ओके, तो पी एन एल में ओपनिंग बैलेंस था 2,500। ओके, ये हमें कैपिटल प्रॉफिट फाइंड आउट करने के लिए कंसिडर करना पड़ेगा। ओके, एंड ये जो 10,000 करंट ईयर को मिला है उसमें से भी अभी 1 जुलाई दिया हुआ है, मतलब कितने महीने हो गए देखिए, अप्रैल मई जून, ये 3 महीने अभी हो गए। तो 3 महीने का जो प्रॉफिट है, 10,000 में से 3 महीने का जो प्रॉफिट है वो हमें कैपिटल प्रॉफिट कंसिडर करना पड़ेगा, और रिमेनिंग 9 मंथ्स का प्रॉफिट है वो हमें रेवेन्यू प्रॉफिट कंसिडर करना पड़ेगा। ओके, देखिए आगे ये क्या दिया हुआ है।
ठीक है, general reserve balance appear in the balance sheet of Mona Limited has remain unchange since first April 2021। मतलब स्टार्टिंग से जो जनरल रिजर्व का जो बैलेंस है वो एज इट इज़ है, वो अनचेंज है। हम नॉर्मली वही कंसिडर, बाकी के जो भी प्रॉब्लम थे उसमें ऐसे कोई नोट नहीं दिया हुआ था, लेकिन हमने वही कंसिडर कर दिया कि जो जनरल रिजर्व में जो बैलेंस है वो एज इट इज़ इंटैक्ट है, उसमें कोई भी एडिशन नहीं है, डिडक्शन नहीं है। ओके, ऐसे हमने कंसिडर कर लिया। तो ये ट्वेंटी थाउजेंड हमारा क्या रहेगा, कैपिटल प्रॉफिट रहेगा। ओके, ये नोट यहाँ पर दिया हुआ है। लास्ट टू थ्री प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर दिया, उसमें नोट नहीं दिया था, लेकिन ऐसे ही हमने कंसिडर कर दिया। और कैलकुलेट करने के बोला, वही चार चीज़ें कैलकुलेट करने के बोला है, capital profit, revenue profit, goodwill और capital reserve, NCI and notes of share capital and reserve and surplus. Okay, तो स्टार्ट करते हैं, पहले होल्डिंग निकालना पड़ेगा। ओके, ये देखिए पहले होल्डिंग निकालना पड़ेगा। अभी यहाँ पर आएगा सोना लिमिटेड। ओके, सोना लिमिटेड आएगा यहाँ पर। ओके, देखिए Sona limited, total number of shares कितने हैं, टेन ईच है, मतलब ये शेयर्स है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड शेयर्स है, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और उसमें से कितना शेयर परचेस किया हुआ है, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो सोना लिमिटेड के शेयर्स कितने रहेंगे, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, रिमेनिंग रहेंगे एनसीआई के। ओके, एनसीआई मतलब नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, और उसके रहेंगे फाइव थाउजेंड। तो अभी परसेंटेज निकालते कितने हैं, देखो seven thousand five hundred divide by twelve thousand five hundred into hundred, तो परसेंटेज आ रहे हैं सिक्सटी परसेंट, तो रिमेनिंग कितने रहेंगे फोर्टी परसेंट। ओके, तो हमने होल्डिंग निकाला, एक्चुअली सिक्सटी परसेंट है सब्सिडरी कंपनी में इन्वेस्टमेंट। ओके, किसकी, सोना लिमिटेड के होल्डिंग कंपनी की। ओके, अभी कैपिटल प्रॉफिट निकालेंगे। ओके, अभी कैपिटल प्रॉफिट निकालेंगे। देखिए कैपिटल प्रॉफिट में हमने अभी डिस्कस कर दिया, एक्चुअली जनरल रिजर्व तो कैपिटल प्रॉफिट में जाएगा as per the note number two. Okay, capital profit में जाएगा twenty thousand. Okay, profit and loss account opening balance वो कैसे हमने निकाला, ये टोटल बैलेंस है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, उसमें से करंट ईयर का प्रॉफिट है टेन थाउजेंड, तो वो माइनस कर दिया तो ओपनिंग बैलेंस आ गया टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ओके, और देखिए आगे करंट ईयर का जो प्रॉफिट है टेन थाउजेंड, उसमें से तीन महीने का जो प्रॉफिट है वो कैपिटल प्रॉफिट है। ओके, तो तीन महीने का निकालते हैं ten thousand divide by twelve into three करना पड़ेगा। ओके, ये फॉर्मूला यूज़ करके हमारा आंसर आ जाएगा टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ओके, तो टोटल हमारा कैपिटल प्रॉफिट हो जाएगा twenty five thousand. Okay, total capital profit हो जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और उसका डिस्ट्रीब्यूशन हम यहाँ पर कर देंगे, कितने सिक्सटी परसेंट है ना, तो twenty five thousand into sixty divide by hundred. Okay, and यहाँ पर आएगा twenty five thousand into forty divide by hundred, forty percent, तो टोटल हो जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ओके, ये कैपिटल प्रॉफिट हो गया। एक्चुअली यहाँ पर अभी आंसर्स अवेलेबल नहीं है ये प्रॉब्लम का। ओके, ठीक है, तो ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हमारा कैपिटल प्रॉफिट आ गया। अभी रेवेन्यू प्रॉफिट देखते हैं, जनरल रिजर्व तो नील रहेगा क्योंकि जो बैलेंस था वो एज इट इज़ है, इंटैक्ट है, करंट ईयर को जनरल रिजर्व में कोई भी ट्रांसफर नहीं हुआ है। Okay, profit and loss account में two thousand five hundred opening balance था, ये ten thousand rupees current year का प्रॉफिट था, ये टेन थाउजेंड में से two thousand five hundred opening balance, ten thousand five hundred current year का कैपिटल प्रॉफिट को गया क्योंकि तीन महीने बाद एक्वायर किया है शेयर्स इसकी वजह से। अभी रिमेनिंग नाइन मंथ्स का यहाँ पर आएगा, नाइन मंथ्स का मतलब आएगा seven thousand five hundred. Ten thousand में से टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड यहाँ पर चला गया तो रिमेनिंग बचा सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हमारा आएगा रेवेन्यू प्रॉफिट आएगा। ओके, रेवेन्यू प्रॉफिट हमारा आएगा सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अभी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड डिस्ट्रीब्यूट कर दो, सोना लिमिटेड का सिक्सटी परसेंट है तो seven thousand five hundred into sixty divide by hundred four thousand five hundred, and N I C का, एन सी आई का फोर्टी परसेंट है तो थ्री थाउजेंड आ रहा है, टोटल सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो रहा है। ओके, तो ये हो गया हमारा रेवेन्यू प्रॉफिट सेवन थाउजेंड five hundred और ये दोनों का शेयर आएगा होल्डिंग कंपनी का और नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट का शेयर। अभी कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकालते हैं। ओके, कॉस्ट ऑफ कैपिटल देखिए, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना है पहले seventy seven thousand five hundred यहाँ पर दिया हुआ है, सेवेंटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड यहाँ पर भी दिया हुआ है। Okay, cost of investment seventy seven thousand five hundred. Okay, less share capital, अभी शेयर कैपिटल कितना है seven thousand five hundred shares into ten, मतलब सेवेंटी फाइव थाउजेंड का शेयर कैपिटल है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड का शेयर कैपिटल है। एंड कैपिटल प्रॉफिट का शेयर ये फिफ्टीन थाउजेंड, ये कैपिटल प्रॉफिट का शेयर, ये देखो ये कैपिटल प्रॉफिट का शेयर फिफ्टीन थाउजेंड। ओके, तो इस प्रकार से एक्चुअली हमारा ये आ रहा है यहाँ पर नाइन्टी थाउजेंड। ओके, देखिए अभी कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है seventy seven thousand five hundred and value of investment है नाइन्टी थाउजेंड, तो value of investment greater than cost of investment, इसकी वजह से यहाँ पर आ जाएगा। अभी गुडविल नहीं आएगा, अभी ये कैपिटल रिजर्व, ये कैपिटल रिजर्व रहेगा। ओके, अभी यहाँ पर ये कैपिटल रिजर्व फाइंड आउट हो रहा है, ये twelve thousand five hundred capital reserve है, ये माइनस में दिख रहा है लेकिन ये कैपिटल रिजर्व है, माइनस में दिख रहा है इसकी वजह से ये कैपिटल रिजर्व है क्योंकि कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कम है वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट से। ओके, तो ये आ गया हमारा कैपिटल प्रॉफिट twelve thousand five hundred, तो सॉरी कैपिटल रिजर्व आ गया ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ओके, अभी आगे देखते हैं क्या है। अभी नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट निकालेंगे, उसमें शेयर कैपिटल का शेयर कितना रहेगा, नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट यहाँ पर हमने निकाला हुआ है फाइव थाउजेंड शेयर से। ओके, तो यहाँ पर आ जाएगा fifty thousand, five thousand into ten, share capital आ जाएगा फिफ्टी थाउजेंड।
नेक्स्ट कैपिटल प्रॉफिट का शेयर, यहाँ पर है कैपिटल प्रॉफिट का शेयर टेन थाउजेंड है एंड प्लस रेवेन्यू प्रॉफिट का शेयर यहाँ पर निकाला है थ्री थाउजेंड है, तो ऐसे आ रहा है सिक्सटी थ्री थाउजेंड आ रहा है नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट। ओके, ये हमारा कंप्लीट हो गया। एक्चुअली चार चीज़ हमने फाइंड आउट कर ली। ओके, नेक्स्ट अभी शेयर कैपिटल का नोट बनाते हैं। यहाँ पर देखिए शेयर कैपिटल में टेन ही चाहिए, वन लाख ट्वेंटी, सॉरी ये फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा, खाली होल्डिंग कंपनी का हम लिखते हैं। ओके, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। ओके, ये हमारा कंप्लीट हो गया शेयर कैपिटल, उसमें कुछ नहीं है। और एंड रिजर्व एंड सरप्लस में अभी देखते हैं। देखिए इसका जनरल रिजर्व आ जाएगा ये एटी थाउजेंड, खाली होल्डिंग कंपनी का आ जाएगा eighty thousand. Okay, next P N L यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड है, होल्डिंग कंपनी का वो एज इट इज आ जाएगा फोर्टी थाउजेंड। ये एक्चुअली ओपनिंग बैलेंस नहीं है, एक्चुअली ये P N L account of holding company है। ओके, कितना है P N L account of holding company forty thousand है, वो एज इट इज आ जाएगा। एंड देखो रेवेन्यू प्रॉफिट में से, रेवेन्यू प्रॉफिट में से कौन से कंपनी का शेयर, मोना लिमिटेड का शेयर। ओके, मोना ही है ना, हाँ मोना लिमिटेड। ओके, तो उसमें कितना शेयर है देखो रेवेन्यू प्रॉफिट में मोना लिमिटेड का शेयर, नहीं मोना लिमिटेड के रेवेन्यू प्रॉफिट में सोना लिमिटेड का शेयर फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो इस प्रकार से हमारा रिजर्व एंड सरप्लस आएगा one lakh twenty four thousand five hundred. Of Mona limited नहीं है, इन मोना लिमिटेड। ओके, तो ये one lakh twenty four thousand five hundred आ जाएगा रिजर्व एंड सरप्लस। फोर लाख फिफ्टी हमारा इक्विटी शेयर कैपिटल आ रहा है। ओके, ये हमने सभी अभी निकाल दिया। ओके, ये प्रॉब्लम नंबर कौन सा है, प्रॉब्लम नंबर हम सेवन देख रहे थे। ओके, इसमें कैपिटल रिजर्व आ गया। यह पहला प्रॉब्लम है कि जिसमें कैपिटल रिजर्व आ गया यहाँ पर cost of control find out करते समय। ओके, क्योंकि कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कम है एंड वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है। ओके, तो इसकी वजह से यहाँ पर रेवेन्यू, यहाँ पर कैपिटल रिजर्व आ गया गुडविल की जगह। ओके, ओके, तो thank you very much. Subscribe to my channel, share this video with your friends. Okay, thank you.